नमस्कार दोस्तों, अगर आपने अभी तक अपना pan card नहीं बनवाया है और आप अपना pan card बनवाना चाहते हैं तो आज का वीडियो आपके बहुत काम का हो सकता है, क्योंकि आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि किस तरह से आप अपना pan card online अपने पीसी से अप्लाई कर सकते हैं। Pan card बहुत सी जगहों पर आपके आईडी प्रूफ के रूप में काम करता है। अगर आप कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो प्रोप्राइटरशिप के लिए आपका pan card होना बहुत ज़रूरी है। तो बिना देर किए हुए चलते हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर और देखते हैं इस पूरे प्रोसेस को। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Pan card apply करने के लिए आपको अपने पीसी पर आना है, जहां पर आपको टाइप करना है pan card apply NSDL। तो ये आप टाइप करेंगे तो इसमें आप online service dot N S D L dot com पर आ जाएंगे। इस पर आपने सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहीं से हमें अपना pan card apply करना होगा। यहाँ पर आप ऊपर देखेंगे तो आपको home, reprint pan card, download e pan card, status of pan card आप देख सकते हैं। आपने अप्लाई कर दिया है तो उसका स्टेटस क्या है पता चल जाएगा। यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन के लिए कंटिन्यू विद एप्लीकेशन यहाँ पर जाना है, तो अप्लाई करना है तो इसके लिए हम एप्लीकेंट टाइप पर जाएंगे, एप्लीकेशन टाइप पे जाएंगे तो न्यू पैन इंडियन सिटीज़न 49A, तो इस पर हमें जाना है। बाकी करेक्शन के लिए सबसे नीचे है और फॉरेन सिटीजन्स के लिए 49A है। हम 49A पर चूज़ कर देते हैं। कैटेगरी में हम इंडिविजुअल पर चले जाते हैं क्योंकि हम खुद बना रहे हैं, अपना बना रहे हैं, किसी ट्रस्ट या कंपनी के लिए नहीं है, तो हम इसमें इंडिविजुअल सिलेक्ट कर देंगे। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको टाइटल का ऑप्शन मिल जाएगा। टाइटल में श्री, श्रीमती, कुमारी जो भी है वो आप डाल दीजिए। श्री मेल के लिए है, श्रीमती जो मैरिड वुमेन है उनके लिए है, कुमारी जो अविवाहित लोग हैं उनके लिए है, मतलब अविवाहित महिलाएं हैं उनके लिए है। तो इनमें जो भी है आप सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको लास्ट नेम डालना है, जो भी आप सर नेम लिखते हैं। मान लीजिए आपका नाम रोहित कुमार सक्सेना है तो उसके लिए तो उसके लिए जो आपका सक्सेना है वो लास्ट नेम हो जाएगा, फर्स्ट नेम रोहित हो जाएगा और मिडिल नेम कुमार हो जाएगा। या फिर आपका नाम रोहित सक्सेना है तो आपका लास्ट नेम सक्सेना हो जाएगा, मिडिल और फर्स्ट नेम आपका रोहित हो जाएगा और मिडिल नेम को छोड़ना होगा क्योंकि आपका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम ही है। नाम डालते समय ध्यान रखिएगा क्योंकि फर्स्ट नेम और लास्ट नेम जो है वो उस हिसाब से ही डालिएगा। अगर आपने लास्ट नेम में आपने फर्स्ट नेम डाल दिया तो गड़बड़ हो जाएगा। नीचे आएंगे तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको डालना होगा। डेट ऑफ बर्थ आप डाल दीजिए, ईमेल आईडी यहाँ पर डाल दीजिए, अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए। ईमेल आईडी बहुत ज़रूरी ऑप्शन होता है क्योंकि आप ईमेल आईडी पर ही आपके पास मेल आएगी। यहाँ पर आप डिक्लेयर कर दीजिए, बॉक्स पर क्लिक करके कैप्चा भर दीजिए और सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। सबमिट करते ही आपको एक टोकन नंबर मिल जाएगा, इसको आप नोट करके अपने पास रख लीजिए।
इसके बाद आपने कंटिन्यू विद पैन पर आपने क्लिक कर देना है। अब आपको पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर फिल करनी है। सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा आपको पेपरलेस, जिसमें through e K Y C e sign हो जाएगा। सेकंड है submit scanned image through e sign और लास्ट है अपना फिजिकल डॉक्यूमेंट भेजने होंगे। इसमें आप ई फर्स्ट ऑप्शन में आपको कुछ भी करना नहीं है। ई के वाई सी के द्वारा आपके Aadhar card से ओ टी पी वेरीफाई होके आपका जो pan card है वो बन जाएगा। दूसरे में scanned images through e signature के जो इमेजेस हैं वो आपको सबमिट करना होगा। इस ऑप्शन पर जाएंगे तो इसमें आपके पास जो कंप्लीट फॉर्म आपको मिलेगा, यहाँ से फिल किया हुआ वो फॉर्म, अपना फ़ोटो लगाना होगा, उसको अटेस्ट करना होगा, अपने सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगाने होंगे। उसके बाद आपको एन एस डी एल के पते पर भेजना होगा। उसके बाद ही फिर ये आपका pan card अप्रूव किया जाएगा। सबसे अच्छा तरीका इसमें पेपरलेस का रहता है और इसमें बहुत ईजिली आपका काम करता है। तो सबसे पहला ऑप्शन हमने चूज़ कर लिया है, हम ई के वाई सी से बनाएंगे। आधार अगर आपके पास है तो आप इस सर्विस से अपना pan card बना सकते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन हमने चूज़ कर लिया है। नीचे आएंगे, हम फ़ी के बारे में आपको देखना है तो यहाँ पर जाएंगे तो जो जो फीस लगेगी वो यहाँ पर दिख जाएगी। फिज़िकल आपको pan card चाहिए तो यस कर लीजिए, नहीं चाहिए तो नो कर लीजिए, क्योंकि इसमें आपको सिर्फ आपका डिजिटल मिल जाएगा आपको और फिज़िकल pan card नहीं मिलेगा। तो आपको जो चाहिए वो आप कर सकते हैं। अगर आप फ़ीस पे करते हैं फिज़िकल कार्ड के लिए तो इसमें टोटल एक सौ सात रुपये का खर्चा आता है। तो हम यहाँ पर फिज़िकल कार्ड वाला चूज़ कर देते हैं। आपको नीचे Aadhar card के लास्ट के चार डिजिट डाल देने हैं। चार अंक डालने के बाद नीचे आएंगे, ये कह रहा है कि आपका जो आधार पर फ़ोटो है वही आपके पेन पर प्रिंट करना चाहते हैं। अगर हाँ तो यस कर दीजिए। पेपरलेस बनाएंगे तो यस करना ही होगा आपको। अगर नो चूज़ करते हैं तो फिर आपको ऊपर दोनों कोई अदर मेथड चूज़ करना पड़ेगा आपको pan card apply करने के लिए। तो हमने यस पर चूज़ कर दिया है। नीचे नेम एज पर आधार, जैसा आधार पर आपका नाम है वो अपना नाम यहाँ पर डाल दीजिए। नीचे आपके नाम की पूरी जानकारी दिखाई दे जाएगी। नीचे आपको अपना जेंडर बताना है, रजिस्ट्रेशन नंबर छोड़ दीजिए। इसमें पूछा जा रहा है कि आप किसी और, आपका कोई और नाम भी है या आप किसी और नाम से पुकारा जाता है, तो अगर है तो यस, नहीं तो नो कर दीजिए। अब आपके पेरेंट्स की डिटेल्स मांगी जा रही है, आप इंडिविजुअल हैं तो। अगर यहाँ पर सिर्फ आपकी माता ही आपके सिंगल पेरेंट हैं तो यस कीजिएगा, अदरवाइज़ आपने नो करना है। नीचे आएंगे, आपको आपका पिता का नाम डालना है यहाँ पर। इन केस अगर आपके पिता नहीं हैं तो आप अपनी माता जी का ही नाम देंगे सिर्फ, अदरवाइज़ आपको अपने पिता का नाम यहाँ पर फिल करना है। अगर फादर नहीं है तो यस करके अपनी माता जी का नाम यहाँ पर डाल दीजिएगा। नाम वैसे ही डालना है आपको, सर नेम पहले, फर्स्ट नेम बाद में, मिडिल है तो मिडिल। हम पिताजी हैं तो नो कर दीजिए, अपने फादर का नाम यहाँ पर डाल दीजिए, सर नेम पहले, फर्स्ट नेम बाद में और मिडिल नेम सबसे लास्ट में।
नीचे आएंगे तो आपको चूज़ करना पड़ेगा आप कौन सा नाम अपने pan card पर प्रिंट कर चाहते हैं। फादर का चाहते हैं तो फादर का नाम टिक कर दीजिए, मदर का चाहते हैं तो मदर का टिक कर दीजिए। उसके बाद आपने नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको इनकम ऑफ सोर्सेज डालनी है, क्या इनकम है आपकी। तो इसके लिए आपके पास सैलरी है, इनकम फ्रॉम बिजनेस है, income from house property, other source, capital gain, no income. कोई इनकम नहीं है तो नो इनकम कर दीजिए, स्टूडेंट है तो नो इनकम कर दीजिए, और कोई और ऑप्शन आपका आता है तो वो आप इसमें चूज़ कर सकते हैं। नीचे आएंगे तो एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन आपने देना है। इसमें आपको Aadhar card भरने का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा क्योंकि इसमें आपको क्लियरली मेंशन है the address use in Aadhaar card would be used in PAN card application as residence address and no need to fill residence address. मतलब आपको अगर आपने Aadhar card से वेरीफाई करा रहे हैं, ऑथेंटिकेट करा रहे हैं, तो फिर आपका जो Aadhar card वाला एड्रेस है वही एड्रेस यहाँ पर ले लिया जाएगा, आपको कोई दूसरा एड्रेस भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Pan card भी इसी एड्रेस पर आपके डिस्पैच किया जाएगा। नीचे आएंगे तो आपको फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी देनी है, तो यहाँ पर आप अपना इंडिया चूज़ कर लीजिए। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर चूज़ कर लीजिए। नीचे ईमेल आईडी आपकी शो करेगी। नीचे आएंगे अपॉइंटिंग रिप्रेजेंटेटिव एसएससी का ऑप्शन आपको है, इसमें हाईलाइट नहीं होगा, अदरवाइज हमें नो भरना होता है। यहाँ आएंगे तो यहाँ पर area code, AO type, range code, ये सारे भरने की ज़रूरत होती है, ये आपको पता नहीं होता जनरली। तो हम नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपने सिर्फ पिन कोड डालना है, तो यहाँ पिन कोड आपने डाल दीजिए। नीचे आएंगे इंडियन सिटीज़न चूज़ कर लीजिए, अपना स्टेट चूज़ कर लीजिए, जो शहर से आप बिलोंग करते हैं वो शहर चूज़ कर लीजिए, और एरिया नेम ऑटोमेटिकली या जैसे फेच पर क्लिक करेंगे तो सारी डिटेल्स अपने आप आ जाएगी। उसको चूज़ करते ही ये सारी डिटेल्स ऊपर फिल हो जाएगी। नीचे आएंगे तो नेक्स्ट पर आपने क्लिक कर देना है। अब हम आएंगे आईडी प्रूफ, अब हम आएंगे अपने documents submitted as proof of identity, proof of address, proof of date of birth. तो हमें तीनों प्रूफ यहाँ पर देने हैं, आपकी आईडी प्रूफ, आपका एड्रेस प्रूफ, आपका डेट ऑफ बर्थ। तो प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए यहाँ पर Aadhar card, तीनों में ऑटोमेटिकली Aadhar card ही चूज़ है। नीचे आपका नाम शो करेगा, यहाँ पर आपको हिमसेल्फ या हर सेल्फ चूज़ कर लेना है। नीचे आपको प्लेस लिखना है, डेट यहाँ पर आपने फिल रहेगी जिस डेट आप भर रहे हैं, और उसके बाद आपने सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करते ही आपका फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा। लिख के आए your application is submitted, please confirm details. तो नीचे आएंगे तो एंटर आधार फर्स्ट एट डिजिट, तो Aadhar card की शुरू की आठ डिजिट यहाँ पर डालनी है। नीचे आपकी सारी जानकारी यहाँ पर दिखाई देगी। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर चेक कर लेनी है। अगर सारी चीज़ें ओके हैं तो प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। कुछ चेंज करना है तो एडिट करके इसको चेंज भी कर सकते हैं। तो हमने प्रोसीड पर क्लिक कर दिया। आगे पेमेंट के ऑप्शन पर हम आ जाएंगे। यहाँ पर online payment through Paytm, payment through bill desk, demand draft. तो हम पेमेंट थ्रू पेटीएम चूज़ कर लेते हैं। क्लिक करेंगे, नीचे आपको जो भी चार्जेस वगैरह हैं वो यहाँ पर सर्विस टैक्स वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई दी जा रही हैं। I agree पर क्लिक करके प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक कर देंगे।
प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपका अमाउंट दिखाई दे जाएगा। पे कंफर्म पर आपने क्लिक करना है। पे कंफर्म पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही पे कंफर्म पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेमेंट गेटवे सामने आ जाएगा, जहां पर क्यूआर कोड सबसे इजी मेथड होता है। बाकी आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, यूपीआई या नेट बैंकिंग से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो सबसे आसान रहता है आपका स्कैन वाला ऑप्शन। तो स्कैन करके हमने पेमेंट कंप्लीट कर दी है। तो प्रोसेस होने के बाद आपकी पेमेंट कंप्लीट हो जाएगी। ब्राउज़र ना ही क्लोज़ करनी है ना ही इसको रिफ्रेश करना है। ऑटोमेटिकली ये पेमेंट रिसिप्ट आ गई है। यहाँ पर कंटिन्यू पर आपने क्लिक कर देना है। इस तरह से डिटेल्स दिखाई देंगी। नीचे आपको डिक्लेयर करना है, उसके बाद ऑथेंटिकेट करना है। डिक्लेयर पर क्लिक करके ऑथेंटिकेट करना है। कंटिन्यू विद ई के वाई सी पर आपने क्लिक कर देना है। ऑथेंटिकेट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कोई डिटेल्स आ जाएगी, token number, applicant number, Aadhaar number और ओटीपी। ओटीपी आपके पास चला गया है। ऑथेंटिकेट पर क्लिक करने के साथ ही ओटीपी आपके उस नंबर पर चला जाता है जो Aadhar card से लिंक होता है। वो ओटीपी आपने यहाँ पर डाल देना है, सबमिट पर क्लिक कर देना है। अगर ओटीपी नहीं आता है तो रीजनरेट ओटीपी पर क्लिक करके दोबारा से ओटीपी मंगा सकते हैं। सबमिट पर क्लिक करने के बाद कंटिन्यू विद ई साइन पर आप आ जाएंगे। कंटिन्यू विद ई साइन पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको चेक बॉक्स पर क्लिक करना है डिक्लेयर करने के लिए। नीचे आधार नंबर आपको डालना है, सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। ओटीपी पर क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपने फिल करना है। यहाँ पर वो ओटीपी आपने यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद वेरीफाई करते ही आपका ओटीपी वेरीफाइड हो जाएगा। यहाँ पर ई साइन वाला प्रोसेस आपका कंप्लीट हो गया है। प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद एक्नॉलेजमेंट दिखाई दे जाएगा। यहाँ पर डाउनलोड पीडीएफ करके भी आप डाउनलोड करके रख सकते हैं। यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है। पासवर्ड आपका रहेगा डेट, मंथ और ईयर। आप सिंपली आप पूरी डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे तो वही आपका जो पासवर्ड है वो हो जाएगा। पासवर्ड डालकर ओके करने के बाद ही आपकी ये पीडीएफ ओपन हो जाएगी। ये डिजिटली साइंड आपका ये फॉर्म डाउनलोड हो गया है। एक्नॉलेजमेंट नंबर भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। चेक कैसे करना है, आपने जहाँ से फॉर्म भरना शुरू किया था वहाँ पर आएंगे, नो योर स्टेटस पर क्लिक करना है आपने, उस पर एप्लीकेंट टाइप यहाँ पर सिलेक्ट करना है, पैन एक्नॉलेजमेंट नंबर नीचे यहाँ पर डालना है, नीचे आपने कैप्चा फिल करना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ दिखा देगा कि आपका pan card अभी जनरेट हो गया है कि नहीं। जनरेट होने के बाद आप यहाँ डाउनलोड ई pan card पर जाकर अपना ई pan card डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब चूंकि हमने ऑप्शन चूज़ किया था अपना pan card की हार्ड कॉपी अपने घर पर मंगाने के लिए भी, तो पीवीसी जो कार्ड है pan card का वो आपके घर पर पंद्रह दिनों के अंदर अंदर आ जाएगा। तो दोस्तों ये था पूरा प्रोसेस। इस तरह से आप अपने घर बैठे ऑनलाइन अपना pan card apply कर सकते हैं और ये pan card आपके पते पर पंद्रह से तीस दिनों के अंदर अंदर पहुंच जाता है। आशा करता हूं आज की जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो इसी तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिएगा। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।